जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों कुछ दिन पहले Realme eleven Pro five G device में Realme five point zero Android fourteen का अपडेट आया था और इसके रिगार्डिंग डीप रिव्यू हमने बनाया है, चैनल पे अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से कर लीजिएगा। एंड रिसेंटली दोस्तों Narzo sixty five G device में भी Realme U I five point zero Android fourteen का अपडेट हमें रिसीव हो चुका है और यहाँ पे एक ट्रायल बीटा अपडेट है, अप्रोक्सीमेटली फाइव जी बी के आसपास का अपडेट है। काफी बढ़िया अपडेट इनफैक्ट इस डिवाइस में पुश किया गया है। OxygenOS fourteen, ColorOS fourteen में जो डायनामिक डॉट वाला फीचर था वो हमें Realme eleven Pro device में तो नहीं मिला है, बट इस डिवाइस में हमें ये फीचर भी देखने को मिला है और भी बहुत सारे फीचर्स हैं। फुल रिव्यू वीडियो हम बना रहे हैं Narzo sixty five G device में Realme U I five point zero Android fourteen के सारे फीचर्स हम कवर कर रहे हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, टाइम इस टाइम हमने वीडियो में प्रोवाइड कर दिया है, चेकआउट जरूर से करेगा। दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
तो अपडेट दोस्तों फिलहाल हमने यहाँ पे कर लिया। अबाउट सेक्शन में आपको जाके दिखा दिया, आप देख सकते हो यहाँ पे Realme five point zero trial version show कर रहा है। और जैसे ही हम इसे अंदर टैप करते हैं यहाँ पे अगेन से Realme four point zero जैसा फाइव पॉइंट ज़ीरो में भी यहाँ पे लोगो प्रोवाइड नहीं किया गया है, जो कि काफ़ी बेकार बात है। यहाँ पे आप अपडेट देख सकते हो fourteen point zero point zero point double eight वाला ई एक्स जीरो वन वाला अपडेट है। अबाउट सेक्शन में अगर हम जाए तो इससे पहले बहुत सारे यहाँ पे फीचर्स प्रोवाइड किए थे, बट अपडेट के बाद यहाँ पे security and privacy, performance optimization, aquamorphic design से रिलेटेड फीचर है। वैसे टेंशन मत लीजिएगा, बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर है, इसके बारे में सारा हम कवर अप करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल अगर देखें तो आपको निराशा हाथ लगेगी, क्योंकि ओल्ड वाला ही है Realme I four point जैसे कोई न्यू कोई यूज़र इंटरफेस आपको नहीं मिलता है। डिटेल्स में भी सेम ऑप्शन मिलते हैं, बट यहाँ पे एक टैब ऐड कर दिया गया है security and privacy check status का, जिसे डायरेक्टली आप यहाँ पे टैप आउट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे विंडोज़ को आप अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिंक टू विंडोज़ वाला ऑप्शन अब आपको मिल जाता है। म्यूज़िक प्लेयर भी आपको नोटिफिकेशन पैनल में परमानेंटली देखने को नहीं मिलेगा। जब भी आप इसे बैकग्राउंड में रनिंग करोगे तो ही ये देखने को मिलेगा। जैसे ही आप इसे बैकग्राउंड से क्लियर कर दोगे नोटिफिकेशन पैनल से आउट हो जाएगा, as it is Realme four point zero जैसा। बट यहाँ पे दोस्तों एक छोटा सा चेंजेस आपको देखने को मिलेगा लॉक स्क्रीन सेक्शन में। डिजिट आपको राउंड बैकग्राउंड सेट्स में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और छोटा चेंजेस आपको मिलता है, जैसे ही आप चार्जिंग के लिए प्लग को इन करोगे पिन को, तो यहाँ पे वाइब्रेट होके एक साउंड आपको देखने को सुनने को मिलेगा। कुछ इस तरह से साउंड आपको सुनने को मिलेगा वाइब्रेट होके, ये काफ़ी अच्छा लगता है। चार्जिंग एनिमेशन भी आप देख सकते हो इस तरह का आपको डार्क शेड में देखने को मिलेगा। पहले आप जैसे ही चार्जिंग एनिमेशन देखते थे तो आपको पीछे वॉलपेपर भी देखने को मिलता था, बट आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। इवन दोस्तों यहाँ पे जो ऐप ओपनिंग स्पीड है, जो यहाँ पे एनिमेशन है, ये भी काफ़ी स्मूथ और फास्टर आपको देखने को मिलेंगे। इवन जो आपका यू आई है ये भी अभी काफ़ी बढ़िया स्मूथ तरीके से देखने को मिलेगा। अपडेट से पहले यानी Realme U I four point zero में AnTuTu benchmark score four lakh sixteen thousand three hundred nineteen के आसपास देखने को मिलता था और अपडेट के बाद भी हमने यहाँ पे AnTuTu benchmark score निकाला है four lakh sixteen thousand five hundred forty eight के आसपास आता है, यानी टू हंड्रेड का यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिल रहा है। परफॉर्मेंस थोड़ा बहुत अच्छा देखने को मिल सकता है, आगे और भी अपडेट्स आते रहेंगे। अपडेट करने के बाद अगर आपका मोबाइल हैंग होता है तो एक बार उसे रीस्टार्ट जरूर से कर लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों गूगल फीड आपको एज it is पहले जैसे ही देखने को मिलता है। यहाँ पे स्मार्ट ग्लांस जो है चाइना में जो मिलता है वो नहीं प्रोवाइड किया गया है। जब भी हमारे पास ए पी के आती है हम जरूर से ट्राई करेंगे। एक और चीज़ नई आपको देखने को मिलती है यहाँ पे स्मार्ट साइड बार के अंदर आप देख सकते हो फाइल डॉक और रिसेंट फाइल नाम के दो फीचर यहाँ पे दो फोल्डर ऐड कर दिए गए हैं। रिसेंट फोल्डर में आपको यहाँ पे रिसेंट फाइल में आपको रिसेंट टास्क एक्टिविटी आप करोगे वो आपको देखने को मिलेगी। डॉक्यूमेंट अगर आप रिसेंट को यूज़ करोगे तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसे आप शेयर वगैरह भी कर सकते हो। फाइल डॉक में काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर दिया हुआ है। जब भी आप कोई चीज़ यहाँ पे मतलब कोई टास्क करते हो, जैसे कि स्क्रीनशॉट हम यहाँ पे लेते हैं, तो आप इसे ड्रैग करके डायरेक्टली फाइल डॉक पे सेव कर सकते हो और डायरेक्टली यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। ये काफ़ी बढ़िया फीचर है। स्क्रीनशॉट अगर हम लेते हैं तो वन प्लस में एक्सट्रैक्ट कंटेंट नाम का फीचर था जो कि आपको Narzo sixty five G device में नहीं मिलता है। इवन दोस्तों एक्सट्रैक्ट इमेज नाम का भी एक फीचर था जो कि इमेज को एक्सट्रैक्ट कर देता है, बैकग्राउंड को रिमूव कर देता है, ये भी यहाँ पे नहीं मिलता। बट अच्छी बात यह है कि अगर आप कोई नोट वोट तैयार कर रहे हो तो इस तरह से आप क्रोम या फिर कहीं से भी आप कोई भी टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट करके आप ड्रैग आउट करके यहाँ पे आप फाइल डॉक में सेव कर सकते हो, इसे शेयर कर सकते हो। इवन यहाँ पे सारी चीज़ें आप शेयर कर सकते हो, इसे डिलीट भी कर सकते हो। तो फाइल डॉक नाम का जो नया फीचर है स्मार्ट साइड बार के अंदर, ये काफ़ी यूज़फुल है। आईफोन के डायनामिक आइलैंड की तरह ही ColorOS fourteen, OxygenOS fourteen में डायनामिक डॉट का फीचर प्रोवाइड किया गया था। सबसे अच्छी बात है कि इस डिवाइस में ये फीचर आपको मिल जाता है। इस तरह से आप देख सकते हो डायनामिक डॉट वाला फीचर वर्क करता है। अगर आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग वगैरह कर रहे हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह कर रहे हो, तो यहाँ पे ये फीचर काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। क्लॉक ऐप में भी ये फीचर सपोर्ट करता है। इस तरह से टाइमर आपने स्टार्ट कर दिया और क्लॉक को क्लोज कर दिया तो डायनामिक डॉट में ये कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों Realme eleven Pro device में भी ये फीचर नहीं मिला है, but Narzo sixty five G device में मिलता है। काफ़ी बढ़िया बात है। कॉलिंग वगैरह आ रही है तो डायनामिक डॉट वाला फीचर थोड़ा यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रहा है। इस तरह से ही यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। पर अच्छी बात यह है कि रिकॉर्डिंग एंड क्लॉक ऐप के लिए ये फीचर काफ़ी बढ़िया सपोर्ट करता है। यहाँ पे दोस्तों अगर अपडेट के बाद आपको call recording, auto call recording की प्रॉब्लम आ रही है तो ओ डायलर आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है।
फटाफट से सिस्टम ऐप के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले फोटोज़ ऐप को अगर आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ईयर, मंथ, डेज और ऑल का यहाँ पे एक अलग से टैब ऐड कर दिया है, जिसे कन्वेंटली आप फोटो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और साथ ही में अगर बहुत सारी फोटोज़ को आप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन देखने को मिलता है। इससे पहले आपको कोलाज का ऑप्शन मिलता था और उसके ऊपर आप गिफ्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें फ़ोटोज़, क्रॉप एंड इवन दोस्तों आप इस गिफ्ट फाइल की स्पीड को भी कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे इसका डायरेक्शन को चेंज कर सकते हो और जैसे ही आप इसे सेव करने के लिए टैप करते हो यहाँ पे स्टैंडर्ड हाई और अल्ट्रा हाई वाला ऑप्शन आपको मिलता है। इस क्वालिटी में आप सेव कर सकते हो। विद इन ए सेकंड ये सेव हो जाता है और सेव होने के बाद काफ़ी बढ़िया रिजल्ट आता है। इस तरह की आप गिफ इमेजेस यहीं पे तैयार कर सकते हो। इसके लिए कोई थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं है। Realme U I five point zero में बढ़िया सा फीचर मिल जाता है, इसमें साउंड एडिट करके आप बढ़िया सा वीडियो बना सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हम अगर गेम ऐप्स के बारे में बात करें तो फाइव पॉइंट सिक्स पॉइंट ज़ीरो वाला लेटेस्ट वर्जन मिलता है, कुछ सारे यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। साथ ही में यहाँ पे अगर वॉइस चेंजिंग के देखें तो कुछ नए एक्स्ट्रा साउंड भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको इस तरह से मिनी विंडो में कन्वर्ट कर सकते हो, इसे क्लोज कर सकते हो। फाइल मैनेजर का you I totally totally यहाँ पे आपको चेंज मिलता है। इवन फाइल मैनेजर ऐप की ए पी के भी हमने ओल्ड डिवाइस के लिए प्रोवाइड कर दी है, आप चैनल से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो। ओप्पो, रियलमी, वन प्लस की डिवाइसेस में इस तरह से यहाँ पे देख सकते हो। अंदर भी आपको जो आइकॉन है ये भी सेट्स अलग देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर फ़ोन मैनेजर ऐप के बारे में बात करें तो सब यहाँ पे ठीक ठाक ही है, पुराने जैसा ही है। बट डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन वाला एक अलग से टैब देखने को मिलता है जो कि आपके मोबाइल को काफ़ी बढ़िया तरीके से स्कैन कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पे वेदर ऐप में छोटे मोटे इंटरनली ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलते हैं। यू आई भी थोड़ा सा यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिलता है। थीम मैनेज थीम ऐप जो है, थीम ऐप में भी आपको यहाँ पे new wallpaper, live wallpaper and ringtones वगैरह देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कैमरा ऐप में फीचर्स आपको ऑलमोस्ट सेम ही मिलेंगे, यू आई हल्का फुल्का आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है, जैसे कि फोटो, वीडियो और पोर्ट्रेट जो भी ऑप्शंस है इसमें आपको ड्रैग करने पे आप अदर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहले सेटिंग का ही ऑप्शन आता था, यहाँ पे इंटरवल शूटिंग का ऑप्शन है, number of shots and interval आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये ऑप्शन पहले था तो आप मुझे ज़रूर से बता दीजिएगा, बट मुझे थोड़ा सा नया लगा। तो यहाँ पे इस तरह से आप फ़ोटो सेट कर सकते हो, कितनी फ़ोटोज़ कितना इंटरवल यहाँ पे आपको देना है। इवन इस तरह से ड्रैग करने वाला ऑप्शन पहले नहीं था, ओनली सेटिंग का ही ऑप्शन था। अब यहाँ पे जितने भी इंटरवल ये फ़ोटो आप सेट कर सकते करते हो, यहाँ पे फ़ोटो, वीडियो, पोर्ट्रेट सारे में ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। एंड मोर फीचर के अंदर आपको ये सारे ओल्ड ही ऑप्शन देखने को मिलते हैं। होम स्क्रीन पे अगर आप लॉन्ग टैप करते हो तो लेफ्ट साइड टॉप पे आपको प्लस का आइकॉन नहीं दिखेगा सेल्फ के लिए, और नीचे आप देख सकते हो कुछ सेट्स भी यहाँ पे चेंज कर दिए गए हैं। विजिट के ऑप्शन में आप जाओगे तो टेंशन यहाँ पे आपकी दूर हो जाएगी, सेल्फ का ऑप्शन यहीं पे देखने को मिल जाएगा और कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा विजिट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि फ्री गेम जो कि कुछ काम का यहाँ पे लगा नहीं, बट यहाँ पे फ़ोन मैनेजर जो है थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिया गया as compare to Realme four point zero. यहाँ पे डायनामिक कंप्यूटिंग इंजीनियर वाला आपको एनिमेशन देखने को मिलता है। ब्लोजम वॉलपेपर आपको लाइव वॉलपेपर के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि ओल्ड ही है Realme four point zero का, लेकिन नए वाले वॉलपेपर यार बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, काफ़ी बढ़िया यहाँ पे नए वाले वॉलपेपर प्रोवाइड किए गए हैं। ये वॉलपेपर भी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे बहुत जल्दी जिप फाइल इसकी। एंड यहाँ पे अगर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर जाते हैं तो बड़ा changes A O D A O D customization के अंदर देखने को मिलेगा। वैसे ये सारे ओल्ड है, बट यहाँ पे कार्बन फुटप्रिंट नाम का नया ए ओ डी कस्टमाइजेशन यूज़ किया गया है। और ये ए ओ डी कस्टमाइजेशन आपको डेली टेन थाउजेंड स्टेप चलने के लिए बोल रहा है। इससे one point seven four kilogram तक कार्बन को कम किया जा सकता है और ए ओ डी कस्टमाइजेशन जो है आपको पॉजिटिव इफेक्ट दिखाता रहेगा। वैसे अगर आप नहीं चलोगे तो ये ग्रीनरी कम होती जाएगी। वैसे यहाँ पे तीन तरह के नए वाले carbon footprint A O D customization देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया लगते हैं। इससे पहले भी यहाँ पे Realme four point zero में नए वाले ए ओ डी कस्टमाइजेशन मिला था और Realme five point zero में कार्बन फुटप्रिंट। यहाँ पे बाकी ज़्यादा जो फीचर्स हैं ये आपको पुराने ही मिलते हैं। एक तो यहाँ पे फॉन्ट आपको नए वाले मिल जाएंगे देखने के लिए। साथ ही में यहाँ पे अगर हम देखें तो फिंगरप्रिंट एनिमेशन में आपको इस बार साउंड देखने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा। ये काफ़ी बढ़िया लगता है। इससे पहले शायद साउंड नहीं था, अगर होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। इस तरह से अगर आप अनलॉक करते हो तो यहाँ पे आपको साउंड सुनने को मिलेगा, जो कि अच्छा लगता है। Home screen lock screen section में एक्वामॉर्फिक आइकॉन वाला सेक्शन है जो कि ओल्ड ही है, इसका नाम यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। होम स्क्रीन में स्वाइप डाउन अगर आप करते हो तो सेल्फ को इस तरह से यहाँ पे ओपन कर सकते हो। ग्लांस ऐप का न्यू वाला लेटेस्ट वर्जन मिलता है और इसमें आप मिक्स वॉलपेपर भी यूज़ कर सकते हो। इसमें अपने खुद के वॉलपेपर आप जो है लॉक स्क्रीन मैगजीन में यूज़ कर सकते हो। क्लॉक स्टाइल वाला ऑप्शन मिलता है, आप लॉक स्क्रीन में से यूज़ कर सकते हो, जो कि ओल्ड ही है, बट यहाँ पे लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन वाला ऑप्शन नहीं मिलता, जो कि HyperOS में मिलता है। इवन दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट अलग अलग ऐप के लिए भी यूज़ आप नहीं कर सकते। रिंगटोन भले यहाँ पे आप देख सकते हो चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ पे रिंगटोन्स आपको तरह तरह की मिलती है, जैसे कि Realme four point zero, three point zero में कोई भी नई रिंगटोन नहीं मिली थी। इवन नोटिफिकेशन भी आप यहाँ पे नई रिंगटोन सेट कर सकते हो। तो भाई इस बार Realme U I five point zero में एक्वामॉर्फिक थीम आपको देखने को मिलती है, ringtone and notification ringtone. O reality audio नाम का एक अलग से फीचर मिलता है, जिसमें अलग अलग सिनेरियो में यहाँ पे आप म्यूज़िक को यूज़ कर सकते हो, स्मार्ट गेमिंग वगैरह में। वाले सेक्शन में आपको क्लोन का ऑप्शन मिलता है। ऐप क्लोनर इस बार काफ़ी बढ़िया तरीके से फिट किया गया है। मतलब यहाँ पे आपके पास मोबाइल में जितनी भी ऐप्स है सारी अब इस बार क्लोन ऐप को सपोर्ट करेगी। इसके साथ यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी सेक्शन में भी इंटरनली चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। बैटरी सेक्शन में अगर हम देखें तो यहाँ पे मोस्टली आपको ओल्ड ही ऑप्शन देखने को मिलेंगे।
बट यहाँ पे दो फीचर ऐड किए गए, स्मार्ट चार्जिंग और स्टॉप चार्जिंग एट अस्सी परसेंट। ये आपके बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे बैटरी जो है इसकी लाइफ भी बढ़ेगी और बैटरी बैकअप भी अच्छा मिलेगा। वैसे इस अपडेट के बाद आपका बैटरी बैकअप थोड़ा सा मोबाइल का कम हो सकता है क्योंकि ओ एस ऑप्टिमाइजेशन में थोड़ा सा वक्त लगता है, तो यहाँ पे आप टेंशन मत लीजिएगा। एक और चीज़, Beta Update है तो छोटे मोटे इंटरनली बग्स भी आपको फेस करने को मिल सकते हैं। एडिशनल सेटिंग में अगर हम जाएं तो स्मार्ट सर्विसेज में यहाँ पे इनहेंस इंटेलिजेंस सर्विस का ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑफ ऑफ हो गया है। गेट रिकमेंडेशन का ऑप्शन हमेशा ऑफ रखिएगा, इससे ऐड वगैरह आपके सिस्टम ऐप में नहीं आएंगे। और यहाँ पे Realme lab के अंदर ये सारे ओल्ड ही ऑप्शन मिलते हैं। तो ये है दोस्तों Realme U I five point zero fourteen का update Narzo sixty five G device में काफ़ी बढ़िया फीचर मिले हैं, जैसे कि फाइल डॉग, रिसेंट फाइल और डायनामिक डॉट वाला फीचर जो कि Realme eleven Pro जैसे डिवाइस में आपको नहीं मिलता, but Narzo sixty five G device में प्रोवाइड किया गया। और भी बहुत सारे फीचर्स और अपडेट, स्टेबल अपडेट आने तक आपको मिलते रहेंगे। जब भी ये अपडेट आते हैं हम सारी चीज़ें आपके साथ शेयर जरूर से करेंगे। फिलहाल दोस्तों आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है इस अपडेट के रिगार्डिंग, आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल पे और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो है, चेकआउट जरूर से करिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, लेटेस्ट अपडेट के लिए ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।